ध्यान से सुने परमेश्वर के प्रियजनों, जब हम सामर्थ्य सेवकाई के साथ बैठ रहे होते हैं तो इस समय हमें कुछ हमें हमारे जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण अभिषेक दिया गया है जो आपके जीवन के लिए जाएगा। यहाँ का जो अभिषेक है वो एक बहुत भारी, एक बहुत बड़ा अभिषेक है जो आपके जीवन के लिए उत्तम भागों में आपको लेके जाना चाहता है, उत्तम भागों में। और उस उत्तम भागों में ले जाने के लिए परमेश्वर आपको अपने वचनों को सिखाते हैं। क्योंकि ध्यान से सुनो, शैतान आपको कभी नहीं चाहेगा कि आप परमेश्वर के वचन का पालन करो, और वो वचन को तुड़वाता है। मतलब आप आज्ञाओं को मिस करते हो, और जब आप आज्ञाओं को मिस करोगे तो आप ध्यान से सुनो, जो भी महिमा का आपके अंदर जो महिमा की चीजें हैं, जो आप भी आपके अंदर विश्वास के द्वारा प्राप्त होने वाली चीजें हैं, वो सब चली जाती हैं। आपने बाइबल पढ़ा होगा उत्पत्ति अध्याय तीन में, जब आदम और आदम ने जब गुनाह किया अदन की वाटिका में, तो बाइबल कहती है कि वो नंगे हो गए। देखो जल्दी से इस पद को, उत्पत्ति अध्याय तीन उसके सात पद को हमारे साथ पढ़ो। देखो उत्पत्ति अध्याय तीन उसके सात पद, आप जब मिस करते हो, जब आप आज्ञाओं को तोड़ते हो तो वे नंगे पाए जाते हैं। और वहां पे वचन में लिखा है, तब उन दोनों की आंखें खुल गई और उनको मालूम हुआ कि वे नंगे हैं, सो उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़ करके लंगोट बना लिया। देखो बाइबल क्या समझा रही है आपको। जब आदन जब वो अदन की वाटिका में रह रहे थे तो वहां लिखा है कि वो परमेश्वर के साथ रह रहे थे। जब वो परमेश्वर के साथ चल रहे थे वो महिमा में थे। कहिए आमीन। वो महिमा में थे। आपका आमीन छोटा है। आप परमेश्वर के साथ में हैं, आप महिमा में हो। और वहां देखो, जैसी ही उन्होंने पाप किया, अनाज्ञाकारिता की, परमेश्वर के विरोध में आज्ञाओं को तोड़ा, वैसे ही आदम और हवा नंगे हो गए। संसार में नंगापन है, कुछ भी आप देख लो पर नंगापन दिखाई देता है। कितने भी अच्छे कपड़े पहन लो फिर भी नंगापन दिखाई देता है। मनुष्य के स्वभाव से जब वो पाप में होता है, जब वो पाप की अवस्थाओं में जीता है, वो नंगेपन की अवस्थाओं में है। इसलिए ध्यान से देखो इस वचन को, लिखा है कि वो दोनों नंगे थे, नंगे हो गए और उन्होंने टेम्परेरी जुगाड़ किया। बोलो टेम्परेरी जुगाड़ किया। कौन सा टेम्परेरी जुगाड़ किया? अंजीर के पत्ते तोड़ करके लंगोट बना लिए, शरीर को ढकने के लिए अंजीर के पत्ते का। अच्छा बताओ, पत्ता कितने समय तक चलेगा? है? शरीर को ढकने के लिए पत्ता कितने साल तक चलेगा? है? ज्यादा से ज्यादा एक घंटे दो घंटे, हाँ या ना? यही जुगाड़ है आज संसार में, अस्थाई जुगाड़ नहीं है।
और जब आप महिमा में थे तो बाइबल कहती है कि आदम और हवा नंगे नहीं थे। जब वो आज्ञाओं में थे, परमेश्वर के वचनों में थे, उससे प्रेम कर रहे थे, वो नंगे नहीं थे, वो नंगे नहीं थे। पर जैसी उन्होंने आज्ञाओं को तोड़ दिया वे नंगे हो गए। ये पाप की अवस्था है। अनाज्ञाकारिता का यह प्रभाव है कि मनुष्य नंगा हो जाता है, उसके जीवन में पाप का अस्तित्व दिखाई देने लगता है। अब उसका बुद्धि उस महिमा में काम नहीं करेगा, अब उसकी समझ सामर्थ्य रूप में काम नहीं करेगी। Hallelujah, hallelujah. और बाइबल कहती है कि उनकी आंखें खुल गईं। जैसे उन्होंने फल को खाया उनकी आंखें खुल गईं। अनाज्ञाकारिता में उन्होंने फल को खाया। परमेश्वर ने कहा था कि फल को नहीं खाना, पर जब उन्होंने फल को खा लिया, अर्थात परमेश्वर की आज्ञाओं को तोड़ दिया, तब उनकी आंखें पाप करने के लिए खुल गईं। हेलो, उनकी आंखें पाप करने के लिए खुल गईं। यही होता है, जितना आप उसकी आज्ञाओं को तोड़ते हो उतने अधिक आप पाप करोगे। जितना आप उसकी आज्ञाओं को मिस करोगे उतने अधिक आप पाप करोगे। और जितना आप उसकी आज्ञाओं का पालन करोगे उतने ही अधिक आपकी आत्मिक आंखें खुलती जाएंगी yeshu mashi के नाम में। आमीन। अच्छे काम करने के लिए हमारी आंखें खुलेंगी आमीन के साथ। आप पाप कर ही नहीं सकते, आप पाप कर ही नहीं सकते जब आप मसीह के स्वभाव में जीना शुरू करेंगे। और इसीलिए बाइबल कहती है कि जो कुछ वह व्यक्ति करेगा वह सफल हो जाएगा, क्योंकि पाप आपको रोकता है सफलता देने के लिए। सफलताओं को अगर आप प्राप्त कर रहे हैं तो पाप आपको रोकता है, गुनाह आपको रोकता है, समस्याएं आपको रोकती हैं। पर जब आप मसीह के साथ होंगे तब आप परमेश्वर के बल में होंगे। कहिए आमीन, हालेलुया। इसलिए हमेशा ख्याल रहे कि हम जब प्रभु के साथ चलते हैं तो हम धीरज धर के चले। आमीन। और प्रभु के पास आए, जैसा बिलाप गीत अध्याय तीन उसके पच्चीस में लिखा है, परमेश्वर की बाट जो हो और उसके पास आओ, तब परमेश्वर तुम्हारे लिए भला काम करेगा। आमीन।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं, ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।